धन्यवाज सभापती महोदे, मैं आपकी माध्यम से शुनिकाल में जिस विशय को आकरशित करना चाहती हूँ हमारा देश बहुत गौरवशाली हमारी संस्कृती रही है और इस गौरवशाली संस्कृती को हमने सहेच कर बहुत लंबे समय तक रखा लेकिन समय के साथ हम उसे धीरे धीरे भूल गए देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के बनने के बाद उन्होंने 11 दिसंबर 2014 को सैयुक्तराष्ट संग में एकसो सततर देशों के समक्ष योग को अंतराष्टि योग दिवस के आउसर के रूप में बदलने की मांग की और सैयुक्तराष्ट संग में नबे दिनों में इसे मंजूरी मिली जिक किसी भारत के लिए मेरा ख्याल है सबसे कम समय में इस विशे को मंजूरी मिली है मानिनी सभापती महोदे में इस विशे को कहना चाहती हूँ कि योग जीवन का एक अनिवारियंग है यह हमारे भारत की संस्कृती है और पाश्याती संस्कृती को जब हमने अपनाया तो इस संघर्षपुन जीवन में अभी का जीवन सभी के लिए आम दिन्चरिया के हिसाब से भी बहुत संघर्षपुन है हमने योग को धीरे धीरे भुला दिया मैं आपके माध्यम से महदे इस मांग को करना चाहती हूँ सरकार से कि योग को अनिवारिय शिक्षा में शामिल किया जाए अगर बच्चों को कम उम्र से ही योग की शिक्षा मिलेगी तो आने वाले समय में वो इस संघर्षपुन जीवन का सामना बेहतरी से कर पाएंगे और एक अच्छे व्यक्तित्व विकास में उनका विकास होगा इनी शब्दों के साथ धन्यवादे